तो हम पीएनसी कर रहे थे, ठीक है? कॉम्बिनेशन हमने समझा था कि कॉम्बिनेशन कैसे होता है। आज अपन करेंगे Dictionary Problem. सी जैसे मान लो Dictionary Problem का मतलब क्या रहता है, जैसे मान लो कोई एक वर्ड है टफ, ठीक है, टी ओ यू जी एच। अब अगर मैं इसके लेटर्स यूज करके, टफ वर्ड के अगर मैं लेटर यूज करके जितने पॉसिबल वर्ड्स बन सकते हैं उतने बनाता हूं, तो टोटल वर्ड्स कितने बनेंगे? पहले तो अगर मैं टफ वर्ड के लेटर, सारे लेटर यूज करना चाहता हूं और जितने पॉसिबल वर्ड बन सकते हैं उतने बनाता हूं, तो कितने टोटल वर्ड्स बनेंगे? सोचो। क्वेश्चन समझे नहीं समझे? अगर मैं टफ वर्ड के सारे पांचों के पांचों लेटर यूज करके जितने भी पॉसिबल वर्ड्स हैं वो उतने बनाता जा रहा हूं। हाँ, ओके, बिल्कुल बिल्कुल मुस्कान, फाइव फैक्टोरियल बनेंगे, ठीक है, क्योंकि पांच लेटर्स हैं, पांच जगह हैं, तो five factorial which is one twenty, तो एक सौ बीस वर्ड बनेंगे। अब हमें ये देखना है कि मान लो एक सौ बीस वर्ड को अगर मैं एक सौ बीस वर्ड बन गए, ठीक है, सब अलग अलग है ऑफकोर्स, ठीक है। अगर मैं इन एक सौ बीस वर्ड को डिक्शनरी के हिसाब से अरेंज करता हूं, ठीक है, डिक्शनरी में क्या होता है, सबसे पहले जो लेटर सबसे पहले आएगा उसके वर्ड होंगे, जैसे ए से आते हैं, फिर बी से, फिर सी से, है ना, डिक्शनरी हम सबने देखी है, ठीक है। तो अगर अपन इसको डिक्शनरी के हिसाब से अरेंज करते हैं तो जो टफ वर्ड है, जो एक्चुअल वर्ड है, वो कौन से रैंक पे आएगा? टोटल एक सौ बीस वर्ड बन रहे हैं, टफ का कौन सा रैंक होगा, कौन सा ऐसा वर्ड होगा जो, मतलब कौन सा ऐसा नंबर होगा जिसपे जाके टफ आएगा? बात समझ में आई कि नहीं? ठीक है, Dictionary Problem समझ में आई कि करना क्या है अपने को? भाई कुछ बोल लो, क्या खा पी के नहीं आते क्या घर से?
यस सर, समझ आया।
ठीक है, तो यार जो ये एक सौ बीस वर्ड बनेंगे, ठीक है, उनमें से टफ वर्ड का एक्चुअल रैंक क्या होगा? देखो एक्चुअल रैंक निकालने के लिए अपन क्या करते हैं ना, अपन इनको सबसे पहले डिक्शनरी के हिसाब से अरेंज करते हैं। जो ये पांच लेटर्स हैं इनको हम अरेंज करते हैं डिक्शनरी के हिसाब से। तो डिक्शनरी के हिसाब से सबसे पहला लेटर कौन सा आएगा? मतलब अल्फाबेटिक ऑर्डर में अगर मैं इसको अरेंज करूं, पहले इसको अल्फाबेटिक ऑर्डर में अरेंज करो, ठीक है, डिक्शनरी के हिसाब से बाद में देखेंगे, पहले अल्फाबेटिक ऑर्डर में अरेंज करो, टफ वर्ड्स के सारे लेटर को अल्फाबेटिक ऑर्डर में अरेंज करो। तो क्या आएगा, सबसे पहला वर्ड क्या आएगा?
जी
जी बिल्कुल, ठीक है, उसके बाद एच, बिल्कुल, उसके बाद ओ, हम्म,
एच ओ A U
T T U ठीक है।
T U
तो ये बन गया आपके डिक्शनरी के हिसाब से, ठीक है? सॉरी मतलब अल्फाबेटिक ऑर्डर अरेंज हो गए। अब देखो, अगर मैं डिक्शनरी के हिसाब से अरेंज करता हूँ तो सबसे पहले जी वाले लेटर्स आएँगे, ठीक है? जी वाले जितने भी वर्ड्स पॉसिबल होंगे, सारे पहले वो आएँगे, ठीक है? जितने भी वर्ड्स जी से स्टार्ट हो सकते हैं, मेरे को टफ तक पहुँचना है, ठीक है? मेरे को इस वर्ड तक पहुँचना है, उसके लिए पहले सारे जी वाले, जी वालों में तो टफ बनेगा नहीं, क्योंकि टफ में पहला वर्ड ही टी आएगा तो टी वा, जो ये जी वाले वर्ड्स बनेंगे, उसमें तो टफ बनने से रहा, ठीक है? लेकिन मेरे को ये जानना है कि जी से कितने वर्ड्स स्टार्ट होते हैं। जैसे मान लो जी तो पहली प्लेस पे फिक्स कर दिया मैंने, बाकी बची चार place H O T U ये चारों कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं? मैं ये देखना चाहता हूँ जी से स्टार्ट होने वाले कितने वर्ड्स हैं तो जी को फिक्स कर दिया मैंने, बाकी चार प्लेसेस बची, चार जगह बची तो कितने वर्ड्स आ सकते हैं जी से स्टार्ट होने वाले?
Four factorial.
Sir four factorial.
Four factorial बिल्कुल। एच ओ टी यू आपस में अरेंज करते रहेंगे तो ट्वेंटी फोर ठीक है? तो इसमें जो पहले चौबीस वर्ड है वो जी से स्टार्ट हो रहा है, उसमें टफ नहीं बन सकता। पहले सारे जी वाले वर्ड्स आएँगे, ठीक है? उसमें टफ नहीं बन सकता तो मेरे को उसमें ढूँढने की कोशिश नहीं है। इसको ये चौबीस में क्रॉस कर गया। फिर आगे कौन से लेटर से स्टार्ट होंगे वर्ड्स? डिक्शनरी के हिसाब से अगर देखें हम्म एच वाले वर्ड स्टार्ट होंगे, ठीक है?
H.
जी वाले बीत गए, अब एच वाले चलेंगे। एच सबसे पहली जगह पे आएगा, उसके बाद कितने तरीके से अरेंज हो सकते हैं ये?
Sir twenty four.
हाँ एच वाले भी 24 वर्ड ही होंगे फोर फैक्टोरियल तरीके से। एच पहली जगह पे बैठ गया, बाकी जी ओ टी यू अपने आप आपस में अरेंज होते जाएँगे, ठीक है? तो वो भी 24 तरीके से बैठ जाएँगे। फिर ऐसे ही ओ वाले वर्ड्स आएँगे, ठीक है? ओ वाले वर्ड्स आएँगे तो कितने हो जाएँगे ये भी? ओ वाले वर्ड्स कितने हो जाएँगे?
Sir twenty four.
Twenty four.
24 बिल्कुल, ठीक है? अब देखो यार, इन तीनों में, हाँ बिल्कुल, इन तीनों में जी एच और यू ओ वाले, जी एच और ओ वाले, इसमें टफ नहीं बन सकता, क्योंकि जी से स्टार्ट होने वाले टफ नहीं बना सकते, एच से स्टार्ट होने वाले टफ नहीं बना सकते, ओ से स्टार्ट होने वाले टफ नहीं बना सकते, ठीक है? इन तीनों से स्टार्ट होने टफ नहीं बन सकता, ठीक है? जो नेक्स्ट होगा वो होगा टी से स्टार्ट होने वाले, ठीक है? अब यहाँ पे मैं 24 के 24 कैलकुलेट नहीं करूँगा, क्योंकि अगर मैं 24 कैलकुलेट कर गया तो टफ भी बीच में से कहीं होगा, वो निकल जाएगा, ठीक है? मेरे को देखने टफ तक पहुँचना है, तो मैं टी तक पहुँच गया ना, अब मैं इसके 24 वर्ड नहीं कैलकुलेट करूँगा। 24 वर्ड कैलकुलेट किए तो सारे के सारे क्रॉस हो जाएँगे, ठीक है? बीच में टफ भी कहीं निकल जाएगा।
अब जब पहला वर्ड आपका मैच कर गया, इसको यहाँ से भी क्रॉस कर दो, यहाँ से भी क्रॉस कर दो, मेरा पहला वर्ड मैच कर गया। अब बचे बाकी चार का खेल, इसको फिक्स कर दो, ठीक है। अब मेरे को बनाना है ओ यू जी एच और इनका अल्फाबेटिक ऑर्डर है जी एच ओ यू, ठीक है। ये बनाना है मेरे को। अब टी हो गया, टी का काम खत्म हो गया। ओ यू जी एच मेरे को बनाना है और जी एच ओ यू इसका अल्फाबेटिक ऑर्डर है। तो अब जब टी से स्टार्ट होने वाले, टी से स्टार्ट होने वाले वर्ड भी पहले जी से स्टार्ट होंगे, ठीक है। अब ये बनाना है, यहाँ से स्टार्ट होंगे, तो जी से स्टार्ट होने वाले कितने वर्ड्स होंगे बताओ? जी से स्टार्ट होने वाले
Three factorial.
Sir three factorial.
बिल्कुल थ्री फैक्टोरियल सिक्स। फिर उसके बाद कौन से वर्ड स्टार्ट होंगे? टी तो फिक्स है, उसके बाद कौन से वर्ड स्टार्ट होंगे?
Sir H.
H.
H वाले, बिल्कुल। एच वाले वर्ड्स कितने होंगे?
Sir six.
Six, three factorial. अब उसके बाद कौन से स्टार्ट होंगे?
O.
ओ वाले। अब मेरे को ये छह के छह कैलकुलेट करने चाहिए क्या?
No sir.
हाँ, क्योंकि इसी में कहीं टफ होगा, ठीक है। सेकंड वर्ड मैच हो गया, जैसे ही मैच हो गया बस रुक जाओ, ठीक है। वो सारे के, क्योंकि ये सब जगह से कैलकुलेट डिलीट हो गया। अब मेरे को बनाना है यूजीएच, मेरे पास अल्फाबेटिक ऑर्डर है जी एच यू, ठीक है। यूजीएच बनाना है, तो ये अब मैंने यहाँ पे लाइन बना दी, मतलब यहाँ तक फिक्स हो गया सब कुछ, टी ओ फिक्स हो गया, ठीक है। अब फिर पहले जी वाले वर्ड्स आएँगे, जी वाले कितने वर्ड्स आएँगे बताओ?
Sir two factorial.
Two factorial.
Two factorial, ठीक है। मेरे को जी नहीं चाहिए तो जब तक जी आ रहा है तब तक ये ऐसा बनता जा रहा है, टी ओ फिक्स हो गया। फिर जी वाला नहीं चाहिए, टी जी एच वाला, एच वाले कितने आएँगे?
Sir two.
Two.
Two, ठीक है, ये भी मेरे को नहीं चाहिए। फिर आएगा टी ओ यू वाले वर्ड्स, you वाले देखो, अब यू वाले जो वर्ड होंगे यहाँ पे मेरे को रुक जाना है, ठीक है। इससे पहले इतने वर्ड आ चुके हैं। अब यू वाला पहले ये बताओ, पहले जी एच आएगा या एच जी आएगा? दो ही ऑप्शन है यू वाले के पास। टी ओ यू जब आ गया तो पहले जी एच आएगा या एच जी आएगा, ये सोच के बताओ।
Sir G H.
G H.
G H मतलब इसके जो नेक्स्ट बाद वाला वर्ड होगा वो टफ ही होगा। यहाँ तक हमने कैलकुलेट कर लिया, इन सभी वर्ड्स के बाद जो नेक्स्ट वर्ड होगा वो टफ ही बनेगा, ठीक है। तो टोटल कितने वर्ड्स पास कर चुके हैं? 72, 72 प्लस 12, 84, 84 प्लस 4, 88, 89। तो इसका रैंक हो गया 89। टफ बनने से पहले 88 वर्ड्स पास कर चुके हैं, तो टफ का जो एक्चुअल रैंक होगा that will be 89th rank. समझ में आई बात? क्लियर हुआ?
Yes sir.
ठीक है, तो इस तरीके से आप Dictionary Problem सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। पहले सारे जी वाले वर्ड्स कैलकुलेट किए, वही जब जैसे ही पहला लेटर मैच हो गया फिर वो सारे नहीं कैलकुलेट करने, वहाँ पे रुक जाना है, फिर बाकी सबको देखना है, ठीक है। नोट कर लो इसको, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
सर हमें पिछले वाले सारे ऐड कर लेने हैं रैंक निकालने के लिए।
हाँ ऑफ़ कोर्स ना, जब लॉजिकली सोचो अपन क्या कर रहे हैं, हमने देखा कि जी से कितने वर्ड स्टार्ट हो रहे हैं, चौबीस। ये सारे के सारे टफ से पहले हो गए। फिर एच से स्टार्ट होने वाले चौबीस वर्ड है, ये सारे के सारे टफ से पहले हो गए। ये सब के सब टफ से पहले आते जा रहे हैं, ठीक है। जब तक टफ बना इतने वर्ड्स पास कर चुके थे तो 88 वर्ड्स पास कर चुके थे तो 89 रैंक हो गया, ठीक है?
Okay sir.
ठीक है?
Yes sir.
ठीक है, अब ये निकालो, इसका रैंक निकालो, नाइफ वर्ड है नाइफ, ठीक है, इसके भी टोटल 120 वर्ड ही बनेंगे। उन 120 में से थोड़ा ध्यान से करना, उन 120 में से नाइफ का एक्चुअल रैंक क्या बनेगा वो निकालना आपको, ठीक है, करो सभी ट्राई करो, ठीक है, जिसके आंसर आए बताते रहना, करो ट्राई। तो कुछ कुछ बच्चों के आंसर आ रहे हैं यार, दिव्या तुम्हारा सही है, ग्रीशा तो फिर से चेक कर एक बार, जॉय गलत है, ये बनेगा इसका अल्फाबेटिक ऑर्डर, तो पहले ई वाले 24, फिर एफ वाले 24, फिर आई वाले 24 और फिर के वाले पे रुक जाना है, ठीक है। के खत्म हो गया तो बचेगा N I F E E F I N, ठीक है, अल्फाबेटिक ऑर्डर ये बनाना है, ये बच्चे हैं, ठीक है। तो पहले ई वाले, ई वाले छः, एफ वाले छः, आई वाले छः, एन वाले पे रुक जाना है, ठीक है। फिर जैसे के एन बन गया, के एन बन गया, अब I F E बनाना है, ई एफ आई बचे हैं, ठीक है। तो पहले ई वाले वर्ड्स दो, फिर एफ वाले वर्ड्स दो, फिर आई बनाना है, यहाँ पे रुक जाना है, ठीक है, के एन आई, ठीक है। अब बचे एफ ई, एफ ई बनाना है और ई एफ बचे हैं, ठीक है। तो पहले ई एफ आएगा फिर एफ ई आएगा, ठीक है, ये भी एक ऐड हो गया, तो टोटल हो गए seventy two plus eighteen, ninety, ninety four, ninety five, ninety six rank हो गया, ठीक है। कुछ कुछ आंसर आ गए अपने पास, हाँ, जब जा मुस्कान माने तो सबका ठीक है, गुड, ठीक है, और दिव्या का तो ठीक ही था, ठीक है। तो जिनका पहले गलत हुआ था वो एक बार चेक कर लो, हाँ सृष्टि नाइन्टी सिक्स, ठीक है, तो टोटल रैंक आएगा नाइन्टी सिक्स, ठीक है, क्लियर हुआ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं, ठीक है। आएगा, सभी ने नोट कर लिया होगा यार, ये समझ में आ गया होगा सबको, है ना। कुछ डाउट है तो पूछो, किसी को कोई डाउट है तो पूछो यार।
ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find number of three digit, find number of three digit even number, find number of three digit even number which can be formed, which can be formed using digits 1 2 3 4 5. Find number of three digit even number, find number of three digit even number without repetition, find number of three digit even number without repetition which can be formed using the digits 1 2 3 4 5. इन डिजिट्स का यूज करके कितने तीन डिजिट इवन नंबर बना सकते हो। अब आपके पास तीन कुर्सियाँ हैं, ठीक है, किसी को दोबारा नहीं बिठा सकते, जो एक बार बैठ के बैठ गया, ठीक है। अब देखो तीन कुर्सियाँ पाँच लोग, किसके हिसाब से सोचेंगे? तीन प्लेसेस पाँच लोग, किसके हिसाब से सोचेंगे?
प्लेसेस के।
प्लेसेस के हिसाब से, बिल्कुल। अब ये इवन नंबर बनाना जरूरी है, तो इवन नंबर कब होता है? इवन नंबर कब होता
लास्ट लास्ट डे टू या फोर होगा।
हाँ, लास्ट डिजिट पे सिर्फ टू या फोर होगा, ठीक है। तो लास्ट वाले को पहले फुलफिल करो, लास्ट रिस्ट्रिक्शन को। यहाँ पे दो ही लोग बैठ सकते हैं, टू में टू और ये वाला टू नहीं लिख रहा, ये टू ऑप्शंस लिख रहा हूँ लास्ट काम करने के। यहाँ पे बिठाने के दो तरीके हैं, या तो टू बैठेगा या फोर बैठेगा। चलो यहाँ पे कोई बैठ गया, फिर यहाँ पे कितने ऑप्शन होंगे बताओ? अगर टू या फोर में से कोई बैठ गया यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे कितने ऑप्शन होंगे फिर सेकंड पोजीशन पे?
Sir three factorial.
थ्री फैक्टोरियल क्यों होंगे? ऑप्शंस तो सिर्फ एक प्लेस को फिल करना है ना,
फोर।
फोर ऑप्शन होंगे। मान लो यहाँ पे टू बैठ भी गया तो यहाँ पे फोर तो बैठ ही सकते हैं ना अभी भी, तो यहाँ पे चार ऑप्शन होंगे, ठीक है। एक इवन नंबर यहाँ पे यूज हो गया, उसके अलावा बाकी दूसरे वाला इवन नंबर यहाँ पे यूज हो सकता है, और उसके अलावा वन थ्री फाइव तो है ही। चलो यहाँ पे चार होंगे, फिर यहाँ पे कितने ऑप्शन होंगे?
थ्री।
तो थ्री।
थ्री। ये काम करने के दो तरीके, ये काम करने के चार तरीके, ये काम करने के तीन तरीके। मल्टीप्लाई करें या ऐड करें?
मल्टीप्लाई।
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 मल्टीप्लाई, तीनों को बिठाना जरूरी है बिल्कुल। तो टोटल आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है, समझ में आया? टोटल ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है, ठीक। अच्छा चलो ये क्वेश्चन करो। इसी क्वेश्चन का बी पार्ट है, थ्री डिजिट नंबर बनाना है which is divisible by five. पहले इवन बनाना था, अब डिविजिबल बाय फाइव बनाना है, सोचो करो। सेम क्वेश्चन बाकी यूजिंग डिजिट्स विदाउट रिपीटेशन, ठीक है, थ्री डिजिट नंबर, ठीक है, डिविजिबल बाय फाइव।
हाँ बिल्कुल गिरीशा सही है, जब जाप सही है, ठीक है, और भी किसी का आया है, हाँ जॉय ठीक है, बिल्कुल ट्वेल्व आंसर आएगा, ठीक है। यहाँ पे फाइव फिक्स हो जाएगा, उसके अलावा और कोई नहीं बैठ सकता, तो यहाँ पे चार ऑप्शन, यहाँ पे तीन ऑप्शन, बारह ऑप्शन आ जाएंगे। किसी को डाउट है तो पूछो यार। डिविजिबल बाय फाइव तब होता है जब लास्ट वाला डिजिट पांच हो या जीरो हो, ठीक है, सॉरी पांच ही हो, लास्ट वाला डिजिट हमेशा पांच ही होना चाहिए ना, ठीक है, जीरो भी चल जाएगा। इनमें से one two three four five में से पांच ही रहेगा यहाँ पे, बाकी चार ऑप्शन यहाँ पे, तीन ऑप्शन यहाँ पे। किसी को डाउट? जीरो चल जाता लेकिन जीरो अपने पास अवेलेबल नहीं है, ठीक है। हम्म, किसी को डाउट?
No sir.
ठीक है। अच्छा, अगर इसी क्वेश्चन में, इस बी पार्ट में मैं रिपीटेशन अलाउ कर दूं तो, अगर रिपीटेशन अलाउड हो जाए तो, तो कितने केस हो जाएंगे?
Twenty five.
Twenty five, twenty five बिल्कुल। पहली लास्ट वाली डिजिट पे पांच, लास्ट वाले यहाँ पे एक ही आ सकता है पांच, उसके अलावा बाकी फाइव वापस रिपीट हो सकता है, तो यहाँ पे पांच ऑप्शन, यहाँ पे पांच ऑप्शन, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। ट्वेंटी फाइव हो जाएंगे। क्लियर हुआ? समझ में आया? बे अगर रिपीटेशन अलाउड हो जाएगी इस केस में तो ट्वेल्व की जगह ट्वेंटी फाइव केस आ जाएंगे। ये चीज समझ में आई कि नहीं आई?
Yes.
Yes sir.
ठीक है, नेक्स्ट है, अच्छा same question, repetition not allowed, one two three four five use करना है, repetition not allowed, divisible by three. One two three four five divisible by three. अब इसमें आपको, अ, नहीं ट्वेल्व तो कम लग रहा है मेरे को। तो इसमें आपको ये देखना पड़ेगा डिविजिबल बाय थ्री कब होता है, जब सम ऑफ डिजिट मतलब थ्री से डिवाइड होते हैं, ठीक है। तो या तो वन टू थ्री यूज हो, ठीक है, तो आपको पहले पेयर बनाने पड़ेंगे, या फिर जैसे थ्री फोर फाइव यूज हो, ठीक है, या फिर वन थ्री फाइव यूज हो, ठीक है, और या फिर टू थ्री फोर यूज हो, I guess ये चार बन जाएँगे, ठीक है। ये डिजिट्स यूज हो तब चल जाएगा क्योंकि सबका सम डिविजिबल बाय थ्री है, ठीक है, सिक्स बन रहा है। तो लेकिन इसके वर्ड मतलब नंबर्स कितने बनेंगे? अगर वन टू थ्री यूज करना है मैंने तो तीन जगह है, तीन नंबर्स हैं, तो थ्री फैक्टोरियल तरीके से बैठेंगे, तो इसके छह हो गए। ऐसे ही हर किसी के, इसके भी तीन फैक्टोरियल हो गए तो छह, इसके भी जो भी ये कॉम्बिनेशन है आपका, हर कॉम्बिनेशन तीन फैक्टोरियल तरीके से अरेंज हो सकता है, तो हर कॉम्बिनेशन छह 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 तरीके से बैठ सकते हैं, ठीक है। तो इन सबको ऐड करेंगे या मल्टीप्लाई करेंगे? सोचो, इन सबको ऐड करेंगे या मल्टीप्लाई करेंगे?
Sir add.
Add करेंगे क्योंकि चारों में से कुछ भी केस हो सकता है, ठीक है।
Sir add.
तो ऑब्वियस फाइनेंस आएगा ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी फोर बिल्कुल, ठीक है, ठीक है। तो ट्वेंटी आपको इसमें केसेस बनाने चाहिए थे, ठीक है। सम ऑफ डिजिट्स कौन से ऐसे तीन डिजिट्स का सम है, तो यहाँ पे मिस होने के ऑब्वियसली चांसेस ज्यादा रहते हैं, तो आपको थोड़ा कॉन्शियस रहना पड़ेगा। अच्छा, इसी में अगर मैं डिविजिबल बाय फोर कर देता, repetition not allowed divisible by four, तो क्या कैसे करते? डिविजिबल बाय फोर होता कब है पहले तो ये बताओ।
सर जब लास्ट टू नंबर
पीछे डबल जीरो।
नहीं, पीछे डबल जीरो नहीं, सिर्फ लास्ट में दो डिजिट जब डिविजिबल बाय फोर हो, जैसे कि लास्ट में ट्वेल्व हो गया, ठीक है। तो अगर लास्ट में ट्वेल्व मैंने फिक्स कर दिया तो यहाँ पे कितने ऑप्शन आ सकते हैं फिर? अगर यहाँ पे मैंने वन और टू फिक्स कर दिया तो यहाँ पे कितने ऑप्शन आ सकते हैं?
Sir three.
Three, तो तीन ऑप्शन ये हो गए।
Three.
ऐसे ही आपने थर्टी टू फिक्स कर दिया तो तीन ऑप्शन ये हो गए। ऐसे सोचो कितने केस बनेंगे, करो ट्राई। डिविजिबल बाय फोर तब होता है जब लास्ट में दो डिजिट डिविजिबल बाय फोर होते हैं, ठीक है। जब जब आप सही ट्वेल्व है, ग्रीशा तो एक केस मिस कर गई शायद, एक फिफ्टी टू भी आएगा, एक ट्वेंटी फोर भी आएगा, ठीक है। फिफ्टी टू एंड ट्वेंटी फोर दो केस और आएँगे, हाँ बिल्कुल बारह आंसर आएगा, ठीक है। वही इसमें केसेस बनाने वाले में थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है अपने को कि कोई केस मिस ना हो जाए, ठीक है। तो twelve, thirty two, fifty two, twenty four, तो टोटल ट्वेल्व केसेस आएँगे, ठीक है। क्लियर है? कोई डाउट किसी को? कोई डाउट किसी को? ठीक है। अब नेक्स्ट मेथड है यार, कभी कभी ना आपको ऐसा बोल देंगे कि कुछ चीजों को एक साथ रखना है, कीपिंग कीपिंग थिंग्स टुगेदर, ठीक है। देखो जैसे मान लो बोल देंगे कि one two three four five इन डिजिट्स को यूज करके फाइव लेटर फाइव डिजिट्स का नंबर बनाना है, such that two and three are always together. Two and three always together मतलब ऐसा चल जाएगा four three to one five या वन, अ, फाइव टू थ्री फोर, ठीक है, ये ऐसा चल जाएगा, बस ये दोनों एक साथ होने चाहिए। समझ में आ रही है? ठीक है, two and three should be always be together. तो जब कुछ चीजों को एक साथ रखना है ना, ठीक है, अब ये मेथड तब है जब कुछ चीजों को हमने एक साथ रखना है, ठीक है। तो जब कुछ चीजों को एक साथ रखना है तो आप क्या करो, उनको उनकी गठरी बना लो, उनको बाँध दो एक साथ, उनको एक साथ बाँध दो, ठीक है। पहले कितने डिजिट्स है, one two three four five, अब कितने डिजिट्स हो गए, अगर मैं इन दोनों को एक ही यूनिट मानता हूँ तो वन टू थ्री फोर, ठीक है, इन दोनों को एक साथ बाँध दो, ठीक है, बाँध दिया। अब इन इसको अपन नाम दे सकते हैं, आ, हाँ, अब अपन इन दोनों को एक ही ट्रीट करेंगे आर्यन, बिल्कुल ठीक है। अब अपन क्या करेंगे ना, इन दोनों को एक साथ बाँध दिया अपन ने, ठीक है। अब ये चार डिजिट्स हो गए, वन एक, टू थ्री एक, फोर एक, फाइव एक, ठीक है। तो ये चारों डिजिट्स आपस में कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, ये चारों डिजिट्स आपस में कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, हम्म बताओ।
Four factorial.
Four factorial, four factorial.
Four
But जब आप फोर फैक्टोरियल कह रहे हो ना, तो आप ये चीज मान के चल रहे हो कि जैसे मान लो four two three one five भी एक हो गया, फोर आपने इसको एक माना ना, four three to one five भी एक हो गया, ठीक है। मतलब इन, ये दोनों आपस में भी तो अरेंज कर सकते हैं अगर आप ध्यान से देखो, है ना। तो इन टू और थ्री आपस में कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं,
Sir two factorial.
Two factorial, Two factorial बिल्कुल, टू और थ्री आपस में भी टू फैक्टोरियल तरीके से अरेंज कर सकते हैं।
Four factorial into two.
तो जिनको आपने गठरी में बांधा है, इसको आप गठरी मेथड बोल सकते हो, ठीक है। जिनको आपने गठरी में बांधा है वो उनके आपस के अरेंजमेंट भी आपको मल्टीप्लाई करने हैं, क्योंकि वही यहाँ पे देखो ना, अगर आप इसको आपस में अरेंज नहीं करते तो ये दोनों एक ही काउंट हो जाएगा, बट ये दोनों अलग अलग मानने नहीं चाहिए। वन टू थ्री अलग है, one sorry four two three अलग है, फोर थ्री टू अलग है, ठीक है। तो जब भी दो कुछ चीजों को एक साथ रखना है तो उनको एक ही बाँध लो, एक गठरी में बाँध लो, फिर अरेंज करो। उसके बाद देखो कि जो गठरी में बांधे हैं क्या वो आपस में अरेंज कर सकते हैं या नहीं, उसके अरेंजमेंट भी साथ में लेके चलो, ठीक है। कोई डाउट? कोई डाउट?
No sir.
No sir.
ठीक है। अच्छा अगर सेम क्वेश्चन में मान लो वन टू थ्री को एक साथ रखना होता, वन टू थ्री को, तो कितने तरीके हो जाते? Find the number of number possible using the digits 1 2 3 4 5 when 1 2 3 has to be kept together.
Sir three factorial into three factorial.
बिल्कुल, इन इन तीनों का एक गठरी बांधो तो तीन तीन फैक्टोरियल इंटू थ्री फैक्टोरियल हो जाएगा। ठीक है, three factorial into three factorial हो जाएगा। कोई डाउट किसी को? क्लियर है सभी को? ठीक है, three factorial into three factorial. भाई किसी को डाउट है तो पूछे यार।
No sir.
ठीक है, नेक्स्ट लिखो, arrange seven colours of rainbow, arrange seven colours of rainbow such that blue and green are always together. Arrange seven colors of rainbow such that blue and green are always together. बताओ कितने हो जाएंगे? हाँ बिल्कुल भाई, सिर्फ आर्यन को ही समझ में आ रहा है क्या? हम्म ठीक है, six factorial into two factorial हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है।
Yes sir.
अच्छा अब अगर मान लो इसी क्वेश्चन का बी पार्ट है, arrange seven colours of rainbow such that blue and green are never together, कि ब्लू और ग्रीन अलग अलग होने चाहिए, तो कैसे करोगे? Blue and green are never together, सोचो जब चीजों को अलग अलग रखना।
टोटल में से ये वाला माइनस कर दो।
टोटल है सेवन फैक्टोरियल, सेवन फैक्टोरियल में से six factorial two factorial subtract कर दोगे जब वो दोनों एक साथ थे, ठीक है। नहीं, six factorial by two factorial नहीं आएगा, सेवन फैक्टोरियल में से जब वो एक साथ थे वो वाले केस सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। ठीक है, समझ में आया? ये वो वाले केस हैं जब B and G are separate, never together, ठीक है, जब ये दोनों एक साथ नहीं है। ठीक है, समझ में आई बात?
Yes.
ठीक है, अब देखो इसी क्वेश्चन को करने का जब चीजों को अलग अलग रखना है तो उसके लिए एक नया मेथड है Gap Method. ठीक है, इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है? वैसे वाले केस हर बार काम नहीं करेगा, वो मैं बताऊंगा क्यों नहीं काम करेगा। Gap Method का मतलब क्या होता है? ये Gap Method तब यूज करते हैं, गठरी वाला मेथड तब यूज करते हैं जब चीजों को एक साथ रखना है। ठीक है, Gap Method तब यूज करते हैं जब चीजों को अलग अलग रखना है, ठीक है, एक साथ नहीं रखना। ठीक है, तो Gap method तब यूज़ करेंगे जब चीज़ों को हमें सेपरेट रखना है। तो देखो Gap Method में क्या होता है ना, जिनको अलग अलग रखना है पहले उनको साइड पे रखो, ब्लू एंड ग्रीन को साइड पे रखो, बाकी सबको बिठा दो। बाकी पाँच कलर को, ये पाँच पाँचों कलर कितने तरीके से बैठ सकते हैं?
Five factorial.
इनको पहले बिठा दो फाइव फैक्टोरियल, ठीक है। अब क्या करो आप, ठीक है, अब जो ये दो लोग आ रहे हैं ब्लू एंड ग्रीन, इनके लिए पहले ना इनको अलग अलग बिठाना है। देखो ये जो पाँच लोग बैठ गए, इनके बीच में गैप कैलकुलेट करो, गैप कितने हैं? एक सेकंड, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। ये जो छह गैप है ना, इन छह गैप में से किसी दो जगह आप दो कुर्सियाँ रख दो। जैसे मान लो कोई भी दो जगह कुर्सियाँ रख दो, इन छह गैप में से एक यहाँ पे रख दी और एक यहाँ पे। कोई भी दो गैप सेलेक्ट करोगे ना अगर आप, तो बी और जी में कम से कम एक बंदा तो बैठेगा ही बैठेगा। डिपेंड करता है कि कौन से गैप सेलेक्ट किया आपने, दो भी बैठ सकते हैं इनके बीच में, तीन भी बैठ सकते हैं, चार भी बैठ सकते हैं, पाँच भी बैठ सकते हैं। बट हाँ, कोई भी दो गैप सेलेक्ट करके देखो आप, कोई भी छह में से व्हाइट स्पेसिस में से दो स्पेसिस सेलेक्ट करके देखो आप, आपको दिखेगा कि हर दो व्हाइट स्पेस में कम से कम एक बंदा तो है ही, उसी को तो मैं गैप बोल रहा हूँ ना, ठीक है। तो अगर पाँच लोग स्टे लाइन में बैठे हैं तो छह गैप बन जाते हैं, ये ऑटोमेटिक है। अगर छह लोग बैठेंगे तो सात गैप बन जाएँगे, सात लोग बैठेंगे तो आठ गैप बन जाएँगे, ठीक है। ये तो एक गैप ऐड हो ही जाता है, ठीक है। अब आपका क्या काम है कि ब्लू और ग्रीन को बैठना है। आपका पहले ये काम है कि ये दोनों कहाँ पे बिठाऊं मैं, तो वहाँ दो, हम मैं दो जगह सिलेक्ट करके वहाँ पे कुर्सियाँ रखूँगा, जहाँ पे कुर्सियाँ रखी होंगी वहीं पे आके ये बैठेंगे। और मैं क्योंकि कुर्सियाँ मैं गैप के बीच में रख रहा हूँ तो इन दोनों के बीच में कोई ना कोई एक बंदा तो बैठेगा ही बैठेगा, तो ये सेपरेट तो हो ही जाएगा, ठीक है। तो मान लो छह में से दो जगह कुर्सियाँ रखने के तरीके कितने होंगे? मैं अगर मैं छह में से दो जगह कुर्सियाँ रखना चाहता हूँ तो मैं कितने तरीके से रख सकता हूँ? कोई आइडिया है किसी को? ये बाकी सब पाँच फैक्टोरियल तरीके से बैठ गए। अब मैं इन छह जगहों में से कहीं दो कुर्सियाँ रख, मतलब किसी दो जगह कुर्सियाँ रखना चाहता हूँ तो मैं कितने तरीके से रख सकता हूँ? सोचो थोड़ा।
Two to the power six.
Two to power six नहीं, टू टू पावर सिक्स कैसे? क्या लॉजिक लगाया आपने टू टू पावर सिक्स में?
हर एक गैप में हम दो कुर्सियाँ रख सकते
हर गैप में दो कुर्सियाँ नहीं रख सकते हैं, छह गैप में से दो गैप्स में कुर्सियाँ रखनी है, दो लोगों को बिठाना है।
तो six C two.
Six C two बिल्कुल ठीक है। छह में से दो गैप सेलेक्ट करने के तरीके, जितने तरीके से आप छह में से दो गैप सेलेक्ट कर सकते हो उतने ही तरीके से आप कुर्सी रख सकते हो। छह गैप में से कौन से दो गैप सेलेक्ट होंगे वो सिक्सटी टू देगा। सिलेक्शन का क्वेश्चन है अभी फिलहाल, मतलब सिलेक्शन किया अपने छह में से दो गैप सेलेक्ट करके उस पर अपने कुर्सियाँ रख दी, हाँ ठीक है। अब बी और जी आ गए। अब बी और जी कितने तरीके से बैठ सकते हैं बताओ? बी और जी कितने तरीके से बैठ सकते हैं?
Sixty two.
B और जी सी सिक्सटी टू दो कुर्सियाँ रख दी। सिक्सटी टू आपको क्या देगा? छह में से दो गैप मतलब दो जगह कुर्सियाँ रखने के तरीके। यहाँ पे वी आई वाई और आर बैठे थे, सारे तरीके दे देगा। मान लो एक कुर्सी यहाँ पे रख दी, एक कुर्सी यहाँ पे रख दी। चलो यहाँ पे कुर्सियाँ रखी हुई हैं। अब बी और जी आ रहे हैं, ये कितने तरीके से बैठ सकते हैं?
Two.
Two factorial.
two Factorial two factorial बिल्कुल। टू फैक्टोरियल वैसे टू ही होता है बट लॉजिकली अपने को टू फैक्टोरियल बोलना चाहिए। तो ये हो जाएँगे total number of ways five factorial into sixty two into two factorial पहले बाकी सबको बिठाओ, जिन पे रिस्ट्रिक्शन नहीं है पहले उन सबको बिठाओ, फिर जितने लोगों को आपको अलग अलग रखना है उनके लिए कुर्सियाँ रखो, उनके लिए गैप सेलेक्ट करो, फिर उनको बिठाओ। ये तरीका है। पहले बाकी सबको बिठाओ, फिर जितने लोगों को लिए आपको बिठाना है, जितने लोगों को अलग अलग बिठाना है उनके लिए उतने गैप सेलेक्ट करके कुर्सियाँ रखो। कुर्सियाँ रखोगे तो फिर उसके बाद जो बाकी लोग आ रहे हैं उनको बिठाने के तरीके, ठीक है। ये जो आंसर आया ये सेम ही आएगा seven factorial minus six factorial two factorial से, ठीक है, दोनों सेम आएँगे, ठीक है। बट Gap Method ज्यादा प्रेफर करते हैं हम, उसका मैं लॉजिक नेक्स्ट पेज पे समझाता हूँ, पहले आप इतना नोट कर लो। कुछ डाउट है तो पूछो। 62 क्या दे रहा है मेरे को? 62 दे रहा है छह में से दो गैप सिलेक्ट करने के तरीके, ठीक है। 62 अपने को दे रहा है छह में से दो गैप सिलेक्ट करने के तरीके, ठीक है। कर लो इसको नोट। भाई पीएनसी में क्या करना ना, जब आप नोट्स बना रहे हो तो लिखना ज्यादा थोड़ा साइड पे, क्योंकि बाद में क्या होता है समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों किया था, ठीक है। इसमें ना आप हिंदी इंग्लिश पंजाबी जैसे मर्जी, लेकिन साइड पे लिख लेना। जब आप रिवाइज करो तो मतलब नोट से आपको साफ साफ पता लगना चाहिए कि क्या बात हो रही थी उस टाइम पे, ठीक है, ऐसा क्यों किया हमने। तो हर चीज का एक्सप्लेनेशन लिखो। फाइव फैक्टोरियल क्यों लिखा, बाकी सबको बिठाया। सिक्सटी टू क्यों लिखा, छह में से दो गैप सिलेक्ट किए ताकि दो कुर्सियाँ लगा सके। और टू फैक्टोरियल क्यों लिखा, बी और जी के बैठने के तरीके। तो ये सब चीजें लिखो, मैं पहले ही बताना भूल गया, हर जगह लिखो इसमें, ठीक है। अब जिन्होंने नहीं लिखा वो बाद में लिख लेना, लेकिन रिकॉर्डेड लेक्चर है आपके, लेकिन बार बार लेक्चर देखने का टाइम नहीं मिलता, ठीक है। तो बेटर है कि सब लिखो, ठीक है। नोट्स इसमें पीएनसी में थोड़े से नोट्स अच्छे से बनाना, ठीक है। बाद में नहीं समझ में आता कि ऐसा सीधा सीधा ये आंसर लिखोगे ना तो आपको बाद में कुछ भी नहीं समझ में आने वाला है कि ये क्यों लिखा था, फाइव फैक्टोरियल का मतलब क्या है। तो एक्सप्लेनेशन लिखो साथ साथ, ठीक है। अब देखो अपन ये क्यों बोल रहे हैं कि Gap Method ज्यादा प्रेफरेबल है। सी अगर जैसे क्वेश्चन होता येलो ब्लू और ग्रीन को एक साथ नहीं बिठाना है, इन तीनों को अलग अलग बिठाना है, ठीक है।
इन चारों पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, इन तीनों को अलग अलग बिठाना है। तब आपका वो क्लबिंग वाला मेथड नहीं चल सकता था। तब आप ये नहीं कर सकते थे कि सेवन फैक्टोरियल इन तीनों को एक मान लिया और ये चार five factorial to three factorial कर दो। तब आप ये वाला मेथड नहीं कर सकते थे कि जब तीनों एक साथ हैं और टोटल में से वो वाले केस सब्ट्रैक्ट कर दिए जब तीनों एक साथ हैं। क्योंकि अभी क्वेश्चन क्या कह रहा है? देखो क्वेश्चन अब ये थोड़ा सा समझने वाली चीज़ है, थोड़ा ध्यान देना। क्वेश्चन के दो पार्ट हो सकते हैं। एक तो ये कहे कि येलो, ब्लू और ग्रीन तीनों में से कोई भी एक साथ नहीं होगा, मतलब कोई भी दो भी एक साथ नहीं हो सकते, येलो और ब्लू भी एक साथ नहीं हो सकता, सबको अलग अलग बिठाना है, ठीक है। ब्लू, ग्रीन एंड येलो को सबको अलग अलग बिठाना है। पहला पार्ट ये है, मैं अभी इसी की बात कर रहा हूँ, जब तीनों को अलग अलग बिठाना है, जब तीनों को अलग अलग बिठाना है मतलब येलो और ब्लू भी साथ में नहीं बैठ सकते, ब्लू और ग्रीन भी साथ, कोई भी दो साथ में नहीं बैठ सकते, ठीक है, सभी अलग अलग बैठने चाहिए। तब ये वाला मेथड गलत हो जाएगा। ये वाला मेथड गलत क्यों हो जाएगा? मान लो आपने फाइव फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल कर दिया, आपने ये वाले केसेस तो सब्ट्रैक्ट कर दिए जब येलो ब्लू ग्रीन एक साथ थे, ये केसेस तो सब्ट्रैक्ट हो गए, लेकिन अभी भी ये वाले केसेस बच जाएँगे जब ब्लू और दो दो एक साथ हैं, जैसे ब्लू और ग्रीन एक साथ हो गए या ग्रीन और येलो एक साथ हो गए, ये केसेस अभी भी बचेंगे इसमें, क्योंकि आपने क्या सब्ट्रैक्ट किया, आपने सिर्फ वो चीज सब्ट्रैक्ट की है कि जब येलो ब्लू और ग्रीन एक साथ थे, उन तीनों का एक यूनिट माना था आपने, लेकिन अभी भी आपके वो वाले केसेस पेंडिंग रह गए जब ब्लू और ग्रीन एक साथ हैं, येलो लगे, और उसको कैलकुलेट करने बहुत सारे केसेस बन जाएँगे, ठीक है, तो उसको आप कैलकुलेट करोगे तो थोड़ा लेंथी चला जाएगा। Gap Method यहाँ पे बहुत अपनी हेल्प कर देता है। Gap Method क्या बोलता है, बाकी चारों को बिठाओ, बाकी चारों बैठ गए, बाकी चार बैठ गए, चार फैक्टोरियल तरीके से। कितने गैप्स हैं इनमें, कितने गैप्स हैं इनमें चारों में?
फाइव
फाइव। कितने Gaps आपको सिलेक्ट करने हैं?
Five.
हाँ, तो कितने तरीके से, कितने तरीके से कर सकते हो?
Three.
Five C
C
five C three. अब कितने लोगों को बिठाना है,
three.
कितने, कितने तरीके से बैठ सकते हैं वो?
Three factorial.
Three
बिल्कुल, बस ये बन जाएगा आपका केस। समझ में आया? जब तीनों को अलग अलग रखना है, जब तीनों को अलग अलग रखना है, तीनों में से कोई भी दो एक साथ नहीं हो सकते, तो Gap Method, तीन को हो या चार को हो या पाँच को, जिनको भी अलग अलग रखना है उनके लिए Gap Method. समझ में आई बात? ठीक है,
सर अगर ऐसे हो पॉसिबल कि हम ब्लू ग्रीन को इकट्ठा रख सकते हैं लेकिन तीनों को नहीं रख सकते।
हाँ, उसमें उसी पार्ट पे आ रहा हूँ मैं, बी पार्ट पे आ रहा हूँ, पहले आप इतना नोट करो, ठीक है, ये नोट कर लो, फिर बी पार्ट की बात करते हैं। बी पार्ट यही है कि जब दो को एक साथ रख सकते हैं लेकिन तीनों को नहीं रखना, all three should not be together, दो कोई भी एक साथ हो सकते हैं, उस केस को कैसे करेंगे उसकी बात करता हूँ। पहले ये नोट कर लो, जब सबको अलग अलग रखना है, कोई भी दो भी एक साथ नहीं हो सकते, तो Gap Method ही प्रेफर करना है, और बाकी किसी भी तरीके से करके देखोगे तो आपको कॉम्प्लिकेटेड ही लगेगा, बहुत सारे केसेस कैलकुलेट कर करके सब्ट्रैक्ट करने पड़ेंगे, ठीक है, और कुछ रिपीट होने लग जाते हैं, फिर बीच में कुछ मिस हो जाते हैं, वो सब चीजें चलती रहती हैं, ठीक है। सबको अलग अलग रखना है तो Gap Method को ही प्रेफर करना है।
दूसरा है, जब बी पार्ट क्या है, जब ये तीनों एक साथ नहीं हो सकते, all three should not be together, कोई भी दो एक साथ हो सकते हैं, जैसे ये केस है, ये एक्सेप्टेबल है, ठीक है, तब उसमें से ये वाला केस करना है, टोटल में से वो केसेस सब्ट्रैक्ट कर दो जब तीनों एक साथ हैं, सिर्फ तीनों एक साथ नहीं चाहिए, बाकी दो एक साथ हो कोई दिक्कत नहीं है, तो टोटल में से वो केसेस सब्ट्रैक्ट करो जब तीनों एक साथ हैं, बाकी कुछ भी हो चलता रहेगा। समझ में आई बात? ठीक है,
Yes.
ठीक है, तीनों में से मतलब टोटल में से वो केसेस सब्ट्रैक्ट कर दिए, टोटल में से वो केसेस सब्ट्रैक्ट कर दिए जब क्या बोलते हैं तीनों जब एक साथ थे वो वाले केसेस सब्ट्रैक्ट कर दिए, बाकी सब चलता रहेगा। ठीक है, जब तीनों में से कोई दो एक साथ हो सकते हैं तो टोटल माइनस गठरी वाला मेथड ये करना है। जब तीनों में से कोई दो एक साथ हो सकते हैं, क्रैम मत करो, थोड़ा सा समझो भी इस चीज को कि बस इन तीनों को साथ में नहीं रखना, तो ये केस कैलकुलेट करना इजी है जब तीनों एक साथ हैं, और जब तीनों में से कोई भी दो एक साथ नहीं हो सकते तो आपका आ, क्या बोलते हैं Gap Method. ठीक है, तो आज अपन दो मेथड किए, Gap Method और गठरी वाला मेथड। ठीक है, तो आगे जाके अपन इसको, इसको ऐसे ही रेफर करेंगे, सीधा सीधा Gap Method यूज कर लो। ठीक है, तो आपको समझ में आना चाहिए कि Gap Method किसकी बात हो रही है। ठीक है, क्लियर हुआ? ठीक है, आज आप सभी जाके इसका एनसीईआरटी करो। ठीक है, एनसीईआरटी मेरे को लगता है आप कर पाओगे, एक बार करके देखना, नहीं होगी तो फिर डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस। एक बार आप एनसीईआरटी करो इसकी, ठीक है, मैं कल सीपीपी भेजता हूँ इसका, ठीक है, तो फिर वहाँ से आप सीपीपी स्टार्ट करना है, पर आज एनसीईआरटी करके रखो इसकी। ठीक है, क्लियर है? चलो okay then,
Thank you sir.
Thank you.